12 फ़रवरी 2024 आपके भाग्य के स्वामी, आपके योग कारक ग्रह, आपके चौथे भाव के कुटुंब के स्वामी आपके बारहवें भाव में प्रवेश करने वाले हैं, जो कि उनके मित्र की राशि है। और शुक्र का ये परिवर्तन, यानी कि दैत्य गुरु का ये परिवर्तन कुम्भ राशि के जातकों के जीवन में किस तरह के बदलाव लेकर आएगा, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। तो देखिए, एक एक करके जो ग्रहों का राशि परिवर्तन है वो हो रहा है और अभी ये चौथा ग्रह है जो मकर राशि में प्रवेश करने वाला है। मकर राशि में पहले से ही सूर्य मौजूद हैं, ग्रहों के स्वामी राजा मौजूद हैं और मंगल पहले से मौजूद हैं जो कि ग्रहों के सेनापति कहे जाते हैं। राजकुमार युवराज भी मौजूद हैं जो कि बुध देव हैं। और अब 12 फ़रवरी को शुक्रदेव दैत्य गुरु हैं, प्रेम के, रोमांस के, लग्जरी चीजों के कारक हैं, इनका प्रवेश भी मकर राशि में होने वाला है। अब ये जो राशि है ये इनके मित्र की राशि है, तो यहाँ ये अच्छे फल देते हैं। और ये जो शुक्र हैं ये क्या है, ये किन किन चीज़ों के लिए शासित है? कला, सिनेमा, साहित्य, कपड़ा, भोजन, हॉस्पिटैलिटी, संगीत, आभूषण, ब्यूटी, प्रोडक्शन, फैशन, इत्र, लग्जरी, कला से संबंधित जितने भी पेशे हैं वो सभी चीज़ें, ये सारी चीज़ें शुक्र के अंतर्गत आती हैं। तो सभी चीज़ों पर पूर्ण रूप से प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। मैं बात कर रही हूँ कुम्भ राशि की, और कुम्भ राशि के लोगों के लिए कौन से हैं ये? कुम्भ राशि के लोगों के लिए ये आपके कुटुंब के स्वामी है, चौथे घर के, जो माता का है, घर का है, गाड़ी का है, बंगले का है, और साथ में है आपके नवम भाव भाग्य के स्वामी। भाग्य के स्वामी का बारहवें भाव में आना, तो ये गोचर क्या करेगा? बारहवां भाव क्या है? बारहवां भाव है खर्चे का भाव, मोक्ष का है, व्यय का है, व्यय यानी खर्चे का है। तो ये यहाँ आकर क्या करेगा? ये करेगा कि एक तो आपको अपने जो परिवार से जुड़े मामले हैं उन पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही इस राशि के लोगों को अपने घर के वातावरण पर ध्यान देना है, परिवार के अंदर विकास की इच्छा का अनुभव भी आप कर पाएंगे। देखिए, मकर राशि में जो शुक्र की स्थिति होती है उसका प्रभाव कार्य क्षेत्र में अच्छा होता है, करियर के क्षेत्र में सकारात्मक विकास होता है। साथ में आप अपनी नौकरी में बदलाव की उम्मीद भी कर सकते हैं। वर्तमान समय में आप जो नौकरी कर रहे हैं वहां आपको संतुष्टि भी होगी और आपको नए अवसरों की तलाश भी रहेगी, क्योंकि ये आपके अंदर शुक्र प्रेरणा डालेंगे कि आप नई नई चीज़ों की खोज करें।
यहाँ से जो शुक्र की स्थिति है बारहवें घर में है और बारहवें घर से जो शुक्र की सातवीं दृष्टि है वो कहाँ जाएगी? छठे भाव पर जाएगी। छठा भाव कौन सा है? रोग रिपु ऋण का है। तो इस अवधि में आपके अंदर रोजगार की तलाश ज़्यादा रहेगी, यानी आप रोजगार की तलाश ज़्यादा करेंगे अगर आपके पास नहीं है, और साथ में जिन कामों से आप जुड़े हुए हैं उन पर ध्यान भी देंगे। अब इस दौरान आपको कुछ जो व्यवसाय हैं उनमें थोड़ा सा आपको चुनौतियां भी आ सकती हैं, उन चुनौतियों का सामना भी करना है। धन निवेश करते समय थोड़ी सावधानी रखें, निवेश कर रहे हैं तो। शुक्र का ये गोचर परिवार के माहौल को बहुत अच्छा कर देगा, बहुत सौहार्दपूर्ण आपके लिए ये समय रहेगा। व्यक्तिगत रिश्तों की बात करें तो सकारात्मकता देखने को मिलेगी। दोस्त और आपके जीवन साथी किसी खास के साथ अपने जो अनमोल वक्त हैं, अनुकूल वक्त हैं, उनको आप बिता पाएंगे और अनुभव भी कर पाएंगे। यहाँ यहाँ आपको एक तो अपना दृष्टिकोण थोड़ा सा अच्छा रखना है, आपकी जो एनर्जी है उस एनर्जी को सही दिशा में लगाना है। अपने फिटनेस की तरफ भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। अब देखिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कई बार होता है ना कि खर्चों में वृद्धि रहेगी, ये चीज़ है, ठीक है। आत्मनिरीक्षण भी आप अपना कर पाएंगे और साथ में आपके अंदर एक काम को लेकर उत्तेजना भी देखने को मिलेगी। आप भावनात्मक रूप से आध्यात्मिक चीज़ों से भी जुड़ने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि बारहवां घर मोक्ष का घर भी कहा जाता है। बारहवां घर मोक्ष का घर भी है। आध्यात्मिक गुरु से आप मिल सकते हैं और कोई आध्यात्मिक गुरु से आप मिलते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट उसका आपको मिलेगा। आप अपना खुद का आत्मनिरीक्षण कर पाएंगे, अपने बारे में ज़्यादा जानने का मौका आपको मिलेगा, थोड़ा वक्त एकांत में व्यतीत कर पाएंगे, यहाँ भी आपको अपने खुद के बारे में जानने का मौका मिलेगा। सामाजिक गतिविधियों से आप बचने की कोशिश भी कर सकते हैं। और कुछ ऐसी चीज़ें जो व्यवसाय करने वाले जातक हैं उनको कुछ ऐसी रणनीतियाँ फ़ायदा पहुंचा सकती हैं जो लंबी अवधि की हैं। और आप पर्दे के पीछे रचनात्मक या कला कलात्मक गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं। एक होता है पर्दे के आगे स्टेज पर काम करना, कुछ ऐसे काम होते हैं जो पर्दे के पीछे होते हैं, यानी कि टेक्निकल आप हैं, टेक्निकल फील्ड से जुड़े हैं या फिर आप एक कोरियोग्राफर हैं, तो आप पर्दे के पीछे रहकर लोगों को यहाँ आगे काम करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। अर्थात ये कला, संगीत, मनोरंजन से संबंधित गुप्त कमिटमेंट और व्यावसायिक गतिविधियों को जन्म दे सकता है। आपके निजी जीवन में गुप्त रूप से अगर आपने रिश्ते बनाने की कोशिश की है तो वहाँ सावधानी रखनी है, क्योंकि इन चीज़ों के लिए भी यहाँ जो है काम बनता हुआ दिखाई दे रहा है कि आप कुछ ऐसा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर आपके हो सकते हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह हो रहेंगे।
जन्म कुंडली में अगर शुक्र की स्थिति अच्छी नहीं है तब ये गुप्त प्रेम आपकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा सकती है। और अगर आपकी जन्म कुंडली में शुक्र की स्थिति अच्छी है, अच्छी पोजीशन है, अच्छे भाव में बैठे हैं, अच्छे प्लैनेट्स के साथ बैठे हुए हैं, तब शुक्र की स्थिति आपके लिए बहुत अधिक अनुकूल रहने वाली है। आप अपने दाम्पत्य जीवन में अपनी निजी बातों को लेकर अच्छे से एक दूसरे के साथ बातचीत कर पाएंगे, क्योंकि शुक्र का ये गोचर आप दोनों के बीच में घनिष्ठता भी लेकर आएगा, घनिष्ठता भी लेकर आएगा। आप दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड भी कर पाएंगे। ये इन चीज़ों के लिए भी यहाँ अच्छा रहेगा। एक कार्य जरूर करना, जब आप घर से बाहर निकलेंगे किसी भी काम के लिए, या फिर जब आप भोजन करते हैं, आपने भोजन किया, आप भोजन करने के बाद कम से कम दिन में दो बार तो इलायची ज़रूर खाएं। हरी इलायची होती है ना, हरी इलायची खाना शुरू करें। ये बहुत अच्छा उपाय होता है शुक्र का। साथ में फूलों की खुशबू वाला परफ्यूम लगा सकते हैं, या फिर इत्र, गुलाब के इत्र का प्रयोग करें। परफ्यूम फूलों की खुशबू वाला, वैसे परफ्यूम अवॉइड करें ज़्यादा अच्छा रहेगा। इत्र सबसे बेस्ट होता है शुक्र के उपाय के लिए, क्योंकि परफ्यूम जो होता है उसमें कहीं ना कहीं अल्कोहल होता है और जो इत्र होता है वो प्योर होता है। तो गुलाब के इत्र का ही प्रयोग करें। ये शुक्र का इतना अच्छा उपाय है जो आपके खराब शुक्र से भी आपको अच्छे रिजल्ट दिला सकता है। आपके परिवार हो गए, आपके दोस्त हो गए, आपका जीवन साथी हो गया, किसी भी खास के साथ वक्त बिताना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। देखिए, स्वास्थ्य की मैं बात करूं तो आप अपने उचित आहार पर ध्यान दें, व्यायाम आदि आप करते रहें, एक्सरसाइज वगैरह आप करते रहें तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। यानी अपने स्वास्थ्य को आपको प्राथमिकता देनी होगी। स्वास्थ्य को प्राथमिकता देंगे तब तो आपकी चीज़ें अच्छी रहेंगी, क्योंकि छठे भाव पर दृष्टि है, छठा भाव कौन सा है? रोग का भाव भी है, सातवीं दृष्टि है, सातवीं दृष्टि मंगल की भी है, सातवीं दृष्टि सूर्य की भी है, सातवीं दृष्टि यहाँ शुक्र की भी है और बुध की भी है। सबकी सातवीं दृष्टि यहाँ आपके सिक्स्थ हाउस पर ही है। तो बस अपनी खुद की चीज़ों पर आपको ध्यान देना है, खाने पीने की चीज़ों पर भी और अपनी जो एक्सरसाइज वगैरह है उन पर भी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।